नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं मणिपुर की इतनी भयानक हिंसक घटना क्यों हुई इसके बारे में। तो ये घटना शुरू होती है मणिपुर के इम्फाल से। इम्फाल का इतना सुंदर नाम इम प्लस फाल से बना हुआ है। इम का मतलब सुंदर और फाल का मतलब होता है देश, यानी इतना सुंदर देश। तो दोस्तों ये जो है घटना शुरू होती है तीन मई से, जिसमें कि तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि मणिपुर में मुख्य रूप से तीन प्रकार की जनजातियाँ निवास करती हैं, मैतई, नगा और कुकी। तो ये सारा मामला जो है मैतई जनजाति को एसटी कैटेगरी में शामिल करने का है, जो कि नगा और कुकी जनजातियाँ विरोध कर रही थी। ये तो ये घटना शुरू होती है तीन मई से, और तीन मई को नगा और कुकी के कुछ स्टूडेंट कैंडल मार्च निकालते हैं, मैं जो कि इसके विरोध में कि मैतई को एसटी कैटेगरी का दर्जा ना मिले।
कुकी और नागा समुदाय के छात्रों ने निकाला था और इसी के बाद हिंसा भड़क गई। इसमें एक तरफ कुकी और नागा जनजाति हैं तो दूसरी तरफ मैतेई समुदाय के लोग हैं।
तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि करीब दस साल पहले मैतई ट्राइब यूनियन के कुछ लोगों ने हाईकोर्ट में याचिका दायर की थी कि उनको जो है एसटी का दर्जा मिलना चाहिए, क्योंकि उन्नीस सौ उनचास में मणिपुर का विलय इंडिया में हुआ और उससे पहले उनको एसटी का दर्जा मिला हुआ। तो है संस्कृत और पूर्वजों की परंपरा को कायम रखने रखने के लिए उन्हें एसटी का दर्जा मिलना चाहिए। तो अभी तीन ही मई को हाईकोर्ट सर हाईकोर्ट ने आदेश दिया सरकार इनकी माने मानी जाए और इनको जो है एसटी का दर्जा मिल, मिलना चाहिए। नगा और कुकी जात के समूहों ने इसका विरोध करने के लिए मार्च निकाला और ये जो है तनाव फरवरी से ही जो है फरवरी मार्च में हुआ था, जबकि मार्च में नगा और कुकी के जो है लोग हैं मैतई के लोगों को अपने घरों अपने एरिया से बाहर निकालने का काम किया।
अभी भी शांति की स्थिति नहीं बनी है। अभी हम जिस इलाके से यहाँ पहुंचे हैं वहां भी लगातार अभी आगजनी हो रही थी। हमारे सामने ही दो घरों में आग लगाई गई। इस हिंसा ने आम लोगों की जिंदगी पर ब्रेक लगा दिया है।
दिक्कत तो क्या है खाने का सब्जी का।
हम आपको बता दें कि इम्फाल घाटी में मैतई जनजातियों की संख्या बहुसंख्यक है और पहाड़ी घाटों में जो है नगा और कुकी, जो कि दोनों के आपस में भिड़ंत हुआ। तो इसमें जो है जहां मैतई बहुसंख्यक है वहां जो है नगा और कुकी के घरों को जलाना चालू कर दिया, और जहां नगा और कुकी जो है बहुसंख्यक है वहां मैतई के घरों को जलाना चालू कर दिया इसके विरोध में। तो ये हिंसा इतनी तेज़ भड़क जाती है कि पाँच मई को एक एक उग्रवादी का रूप ले लेती है और यहाँ बहुत बहुत सारे जो है आ, लोग उग्र हो जाते हैं और एक दूसरे के घर को जलाने लगते हैं। और यहाँ तक कि जो अल्पसंख्यक लोग हैं ये भाग भाग के जो है अपने मणिपुर को छोड़ छोड़ दूसरे राज्यों में भाग रहे हैं और फिर जाके कहीं कैंप में शरण ले रहे हैं। तो उसके बाद से जो है सरकार जो है अमल में आई है और वहाँ पे चौदह कैंट के जवानों को लगा रखा है। अब जो है स्थिति काबू में है, तो उनको ऐसा नहीं करना चाहिए था, इसके बारे में विचार करना चाहिए था। तो दोस्तों दोनों जनजातियों का आपस में मत है। इधर मैतई के कहना है कि हमें इम्फाल इम्फाल घाटी में केवल दस परसेंट ज़मीन ही हम ले सकते हैं और आ, हमारे बहुत सारे सोर्स जो है कम हैं। और उधर नगा और कुकी का कहना है कि मैतई जात वैसे भी जो है बहुत मजबूत स्थिति में है, उसको ई डब्ल्यू एस इकोनॉमिक्स और एस सी के प्रति आरक्षण मिलता है और सरकारी नौकरियों में भी उनका कब्जा है। इस वजह से अगर एसटी का दर्जा मिला हुआ तो जो है सब सब जो है उन्हीं के फेवर में हो जाएगा, हम जो है कुछ नहीं रहेंगे। तो इस चक्कर में दोनों की आपस की लड़ाई चल रही है। तो दोस्तों ये चीज़ें जो है सरकार को थोड़ा सा पहले ही भांप लेना चाहिए था, तो हो सकता है इतना उग्र ना होता और इससे ही बहुत ही नुकसान हुआ वहाँ के लोगों का। जो मतलब अच्छे लोग थे वो भी अपने घरों घरों को छोड़कर, खेती बाड़ी को छोड़कर एक आम नागरिक वहाँ पर परेशान हुआ जो कि आके जो है बाहर रह रहा है, वहाँ जीने खाने की भी समस्या हो गई है। तो दोस्तों आपको जानकारी कैसे ले अपने राय जरूर दीजिएगा। ऐसी update के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।